हेलो दोस्तों मेरा नाम है विशेक महाजन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जैनल जैनल एक चैकी तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ HP Pavilion EC जो gaming laptop series launch हुई है HP के तरफ से तो आज इस video session में हम उसके बारे में बात करेंगे अपलोड कर रखी है आपने उस video को देख रखा होगा बट मुझे यहां बहुत दर रिक्वेस्ट आरी थी इस पर्टिकुलर laptop के लिए तो मैंने सोचा कि आपको सारे variants आज मैं इस video session पे explain कर दूँ तो दोस्तों इस video session का main target यही रहने वाला है कि मैं आपको हर एक variant की details दूँ और मैं बताओ कि कौन सा variant value for money है कौन सा variant value for money नहीं है जो variant value for money नहीं है उसके competition में आप कौन से और laptops है जो check out कर सकते हो और खरीच सकते हो तो video interesting and helpful होने वाली है तक जरूर देखना अच्छी लग जाए तो like कर देना and as your videos future में दिख लेंगे चैनल को subscribe जरूर कर देना तो without wasting your much time let's get started here so दोस्तों जो HP Pavilion यह gaming series launch हुई थी यह काफी अच्छी series है according to me इसमें आपको जो laptop है वो बिल्कुल budget segment से शुरू होगे थोड़े mid segment तक जाते हैं यानि 49,000 से शुरू होगे around 88-89 तक जाते हैं तो उन सभी variants के अच्छा में बात करेंगे तो यहां पे सबसे बड़ी बात यह है कि इसके जो base variants है वो आपको Acer Nitro 5 के जो base variants है उसके साथ competition में आये है and in fact जो Asus का VivoBook laptop था उसके भी competition में यह laptop है तो यहां पे बहुत जादा competition में आपको इसके सारे variants explain कर दिये जाएं तो चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले variant के साथ उससे पहले अगर मैं कुछ common चीजों पर बात करूँ तो यह जो laptop है यह आपको सारी ही जो variants है एक जैसी looks के साथ मिलेगा एक जैसा cooling system आपको देखने को मिलेगा in fact total build है वो आपको metallic नहीं मिलती fiber finish देखने को मिलते है जानी almost plastic build आपको design में देखने को मिलेगी and जो इसका keyboard है वो back lid है violet color की light से तो यह भी एक interesting चीज है आपको full keyboard मिलेगा including the numeric keys display आपको subview में 15.6 inches की मिलेगी IPS display मिलेगी 60 Hz का refresh rate होगा हर एक variant के साथ चलो अब variant wise variant हम बढ़ते हैं आगेंट सबसे बहले बात करते हैं basic variant की जो इसका base variant है दोस्तो EC0027AX वो आपको मिलता है 49,990 रूपीस में आप flip card पे check कर सकते हो आपको exclusively वह मिल जाएगा उसकी खास specifications के अगर बात करूं तो as I already told 15.6 inches की full HD display and then 15.6 inches की anti-glare IPS display फुल HD display होगी 60 Hz का refresh rate Ryzen 5 3550H processor AMD की तरफ से RGB RAM 2400 MHz अब टू 32 GB आप expand कर सकते हो वह तू slots 128 GB SSD 1 TB की hard disk जो की 5400 RPM के साथ आती है 3 GB DDR5 NVIDIA GTX 1050 graphics slots की बात की जाए तो 1 USB 2.0, 1 USB 3.1, 1 USB 3.1 Type-C, 1 HDMI 3-in-1 card reader slot or RJ45 को मिलेगा 3 cell battery 135 watt AC power adapter के साथ तो दोस्तों यह सबसे base variant सिदा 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 competition देता है यह Acer Nitro 5 को and Asus VivoBook gaming laptop को यह preferable है तो 49,000 अगर आपका under 50,000 अगर आप laptop करिदने का प्लान कर रहे हो तो इस वन अफ बेस्ट ऑप्शन जो आपको एक अच्छा gaming experience अच्छा battery backup and in fact अच्छी बात आपको अच्छी display के साथ यह laptop देखने को मिल जाता है प्रोसेसर अच्छा है RAM भी अच्छी मिलती है 32GB तक को expand कर सकते हो दो आपको मेमरी के देखने को मिल जाएंगे SSDB में मिलती है विच आपको 256GB SSD देता है तो इस सम्धिंग सब्जेक्टिव कि आप परस्नली किसके साथ जाना चाहते हो आपको एक चीज़ बता दूँ सभी ही वेरिंट में आपको जो है फास चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा 0 to 50% जस्ट इन 45 मिनट्स चार्ज होते है यह laptop चली दोस्तों बटते है अगले वेरिंट के तरफ जो अगला वेरिंट है वह आपको मिलता है 56 990 का तो इस वेरिंट में जो आपको डिफरेंश देखने को मिलेगा वह मिलेगा ग्राफिक्स कार्ड का बाकि सारी जीजेजें आपको अलमोस्ट रिमी मिलती है लेकिन ग्राफिक आपको चार जीवी डीडर 5 नवीडिया जीए तो 2-3,000 का फरक जो है प्राइस में देखने को मिलेगा तो आप कर सकते हैं इस लैप्तॉप को यह प्राइस के साब से अच्छी स्पेसिकेशन आपको प्रोवाइड करता है तो इन दो वेरिंट में अभी तक कोई भी डाउट वली बात नहीं है कि कॉम्पीटिशन में यह बढ़ते हैं अगले वेरिंट की तरफ और चेक आउट करते हैं उसके डिफरेंसिस दोस्तों जो अगला वेरिंट है वो है अराउंड 64,990 रूपीज में अगर इसके कुछ खास स्पेसिफिकेशन यह डिफरेंस की बात करूं तो इसमें भी आपको सेम डिस्पले देखने को ग्रेफिकस नहीं है अगर अगर मैं इसे यह x benefiting है यानि 6530 के तता सही galaxies की अगर मार्केट को एक्सपलोर करोगे तो आपको ई-5 eray आट डैंस के साथ इस प्राइस पर लेप्टॉप मिल जाएगा आपको एसर का ट्राइटन 300 सीरीज का भी एक लेप्टॉप मिल जाएगा राउंड 68-69 ताउजन का जो आइफाइम नाइन जेरेशन के साथ आता है और आपको ग्राफिस कार्ट सेम देखने को मिलता है और इन फैक्ट आप आपको डिसीजन लेना है और आपको भी पता ही है कि मार्केड में कॉम्पूटिशन बहुत जादा है तो यह वेरियंट मैं इतना रिकमेंड नहीं करता है अच्छे लैप्टॉप अवेलेबल है अगले तरफ दोस्तों अगला वेरियंट आपको मिलता है EC0028 AX और यह मिलता दिस्प्लेयर फुल-HD IPS दिस्प्लेय लेकिन प्रोसेसर यहां पर राइजन सेवन थ्री सेवन फाइफ जिरो एच का प्रोसेसर है आट जीबी की रैम सेम अप्टू थरी डू जीवी विर तो स्लॉट्स टू फिफिफिटी सिक्टी सिक्टी एसस्टी वन टीबी हार्ड डिस प्रोसेसर में प्रोसेसर जो है वो अप्ग्रेड किया गया है और बाकी सारी चीजे आलमस्ट आपको सेम देखने को मिलती है तो क्या यह अगर मैं आपको बताओं कि 75,000 में जैसे मैं आपको पिछली वीडियो में भी बताया था एसर नाइट्रो 7 एसर नाइट्रो 5 के काफ यहां बहुत है आपको एसर नाइट्रो 7 का भी एक वेरिड यहां मिल जाता है जो अच्छी स्पेसिफिकेशन अच्छे प्रोसेसर के साथ आपको मिलेगा मैं यह नहीं करता कि राइसन 7 अच्छा प्रोसेसर नहीं है बड़ आपको इस प्राइस में कोई भी एक तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं अगर आप एसुस की रॉग वली सीरीज भी देखो गे तो उसमें भी आपको 75,000 के करीब काफी अच्छे वेरियंट देखने को मिलते हैं तो प्लीज एक आउट की चीजों को भी यह मैं इतना जादर रिकमेंट नहीं करता हूं बड़ तो इस अप तो यू कि आप क्या प्रिफर करते हो तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले वेरियंट की तरफ है अगला वेरियंट जो इस पडिकुलर लैप्टॉप पे मिलता है वह है यह मिलता है आपको 84,990 रुपीस में कुछ डिफरेंसी की बात की जाए तो यहां पे आपको अपको इस अपक्रेट दिया गया है जो की ग्रैफिक्स कार में दिया गया है एक तो उसकी मेमरी बढ़ाई गया है और दूसरा उसका ग्रैफिक कार वेरियंट बढ़ाया गया है तो यहां पे चीजें काफी अच्छी है ग्रैफिक कार माना जाता है 1650 Ti को बट लुकिए सब्सक्राइब करता हूं कि अगर आपका बजेट है तो आप इसके पहले दो वेरियंट जो है वह एक्स्प्लोर कर सकते हो बए भी कर सकते हो कोई दिक्कत की बात नहीं होगी रेटिंग भी अच्छी है लेकिन जो इसके हाई-end वेरियंट है वह इसे लिए यह रिक्रमेंड नहीं करता क्योंकि लुकिए अट अट यूविल फाइंट सम्वेरी वेरी गूद ऑप्शिंस तो हाई-end वेरियंट का इसके बहुत जाए तो वहां पर आपको और अच्छे लेप्टों भी देखने को मिल जाते हैं आपके लिए वीडियो रही होगी अगर अगर एक्चुली में हलफुल रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और एसी और वीडियो फ्यूचर में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना तो आशा करता हूं कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती होंगी आपको मेरी वीडियो